चलिए अध्यक्ष महदे मेरा सवाल ये है कि राची जिला अंतरगट इटकी में नैशनल सेंटर फॉर डिजीज कंट्रोल का भवन निर्मान किया जाना था अध्यक्ष महदे जो सरकार के द्वारा मुझे उत्तर प्राप्थ हुआ है आप मेरे प्रशन के खंड दो में देखेंगे तो इसमें लिखा हुआ अध्यक्ष महदे की वर्तमान में भवन बन कर तयार है मगर हस्तांचरित नहीं हो पाई है तो इसमें पूरक मेरा यही है अध अध्यक्ष महदे उन्होंने बिल्डिंग का निरक्षन किया था इस दर्मियान पता चला कि बायो लैब बनाना है और केंद्र सरकार से 2.5 क्रोर रुपीज केंद्र को आवंटित करना है राज्य सरकार को अध्यक्ष महदे अगर इसमें सरकार ने कोई पत्रचार किया है कें मंत्र जी सुनु जी करिएगा उततर सुन लिजे Subsid मैं जी मंसित अध्यक्ष महदे है यह पूरा मामला को से इस सरकार से एजुड़ा हुआ नहीं है अध्यक्ष महदे ये पूरा केंद्र क्योजित योजना है अदेक्षमोद है और सारी चीजों का काम केवल हमने जमीन देने का काम किया है अदेक्षमोद है बादबकी ये केंद्र परयोजित योजना है और वो क्रियानवे भी उसी के एजनसी कर रही है अदेक्षमोद है इसमें कोई राजिस सरकार को कोई बहुत इसमें लिना देना नहीं आध्याक्ष्मोदे पूछी अध्याक्ष्मोदे चिन्ता तो मेरा यही है जब राजिय सरकार बोलती है किसी भी पर्योजना में कि केवल मेरा इसमें जमीन देने का मामला है तो इस अगर गवर्में इस लिमिटेटिंग इसल्फ अगर आ बनाए जा रहें, बिल्डिंग बनाए जा रहें, आप हमारे मांडर छेत्रों में देख लीजए, लापों में इतना एकर जमीन हमने दिया सोलर प्लांट के लिए, अभी केंद्र बोलता है कि नहीं हम लोग ने अपना स्ट्रक्चर लगा दिया है, बिजली विभाग को अपने तरफ से एक मेकानिजम सेट करना चाहिए, फॉलो अप मेकानिजम ताकि जो योजनाय केंद्रे से आ रही है, उसका कम्पलीशन, लूप को क्लोशर किया जाया देख्श्मोदे, ये बात इस सरकार की या इस सरकार की नहीं है, अदेख्श्मोदे, आप देखेंगे अब पुरक पराइए, पुरक मेरा ये ही अदेख्षमोद है, पुरक मेरा साफ साफ है, मुझे बता दे कि राज्य सरकार की कब तक हस्तांशित होने वाला है, दूसरा चीज अगर इसमे प्रोजेक्ट आया है केंद्रे सरकार से, तो उसमे राज्य सरकार ने अभी तक क्या पत्रचार किये हैं, वो पत्रचार मुझे उप्लप्त करा दे, 2016 के बाद है अदेख्ष मौदे, 2023 हो गया, बिल्डिंग खड़ा है, वहाँ जहां कहीं पर बिल्डिंग बनता है, तो रोजगार का लोग एक्सपेक्ट करते हैं, कुछ तो स्टेट के लोग एक्सपेक्ट करते हैं न, जमीन देते हैं, तो चिंता तो यही है बस, मान्य मंतिर जी, अदेख्ष मौदे, मान्य इससदर से द्वारा सवाल से हट के लंबी चोड़ी व्याख्या की गई है, मूल सवाल यह है, अदेख्ष मौदे, कि यह पूरी योजना, परियोजना, केंदर द्वारा संचालित भी की जानी है, और उसका निस्पादन भी उसी के माद्यम से होना है, और यह काम भी उसी की इजन्सी को करना है, अदेख्ष मौदे, इसमें स्टेट गवर्मेंट का कोई बहुत इसमें पाटिशिपेशन नहीं है, तो इसमें जो है, फिर भी यदि मान्ये सदस की इक्षा है, तो हम लोग उनको वर्तमान वस्तिती से आउगत कराने के लिए विभाग के द्वारा पत्रचार कर दिया जाएगा देख्ष मौदे, और यथा उचित पत्रचार करके यथा उचित इनको जनकारी भी उपलब्द करा दी जाएगा देख्ष मौदे, जाए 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 है जाए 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 झाल झाल